सत्रह दिसंबर की संध्या साढ़े सात बजे के आसपास सूर्यगढ़ा बाजार में मोहन वर्मा के आभूषण दुकान से निकलने के दौरान उसके हाथ में लिए हुए झोला में दुकान का आभूषण, चार किलो चांदी, लगभग दो ढाई सौ ग्राम सोना और छः हज़ार रुपये और मोबाइल था, जिसे दो अपराधकर्मी द्वारा मोटरसाइकिल से भागने के क्रम में छिनतई की घटना की गई। इस दौरान जो विक्टिम है मोहन वर्मा, उसे मनोहर वर्मा, वह लगभग 20 से 25 मीटर उसको घसीटा भी गया। अपराधी जेवरात लेकर भागने में सफल रहा। मामले की संवेदनशीलता को देखते हुए विशेष अनुसंधान दल का गठन किया गया। एएसपी रोशन के नेतृत्व में उस टीम में उक्त घटना का जब सीसीटीवी फुटेज देखा गया तो यह स्पष्ट हुआ कि अपराधकर्मी भागने के क्रम में कजरा तक गया है। फिर स्थानीय इनपुट के आधार पर यह पता चला कि कजरा थाना अंतर्गत कुछ खाना बदोश की टोली ठहरी हुई थी, जो घटना के दो दिन बाद उक्त स्थल को खाली कर दिया। साथ ही सत्ताईस दस तेईस को भी कवैया थाना अंतर्गत इसी तरह की एक घटना प्रतिवेदित हुई थी, जिसमें बिलौरी निवासी रविंदर कुमार द्वारा बैंक से रुपया निकालकर लौटने के क्रम में दो लाख रुपये की को इस गिरोह के सदस्यों ने झपट्टा मारकर लूट लिया था। उसके तीन दिन बाद बढ़िया में भी सीएसपी संचालक के साथ झपट्टा मारने की घटना हुई थी, जिसमें भी दो लाख छब्बीस हज़ार रुपये अपराधकर्मी लेकर भागने में सफल रहे थे। तीनों घटना के सीसीटीवी फुटेज के मिलान और अन्य तकनीकी साक्ष्य के आधार पर यह स्पष्ट हुआ कि एक ही गिरोह ने यह किया है। सीसीटीवी फुटेज के आधार पर, स्थानीय इनपुट के आधार पर यह जानकारी प्राप्त हुई कि इस घटना को करने में उड़ीसा के खानाबदोश जिंदगी बिताने वाले कुछ लोग जो कजरा क्षेत्र में आवासित थे के द्वारा घटना किया गया है। सीसीटीवी फुटेज के आधार पर फोटोज़ की पहचान की गई। साथ ही तकनीकी साक्ष्य के आधार पर जब यह स्पष्ट हो गया कि घटना करने वाला बाहर का है और उसका, उस गिरोह का वर्तमान लोकेशन रोहतास और कैमूर के सीमावर्ती क्षेत्र में है और तब 24 बारह की रात्रि में एएसपी रोशन के नेतृत्व में घटना में शामिल भेजा गया, जिसमें ASP Roshan, DSP professional Akash, town inspector Rajiv, Chanan SHO Rubikant, DIU Rohtas के इंस्पेक्टर राकेश, डीआईयू लखीसराय से अवधेश, साथ ही inspector Amit Kaushik, SHO Kiul Dhirendra Pathak, DIU से कुमार गौरव, एसआई पीयूष, एसआई अनामिका विभूति एवं कुदरा थाना प्रभारी के द्वारा उक्त स्थल की घेराबंदी की गई। घेराबंदी के क्रम में पाँच अपराधकर्मी को गिरफ्तार किया गया। साथ ही इन तीनों घटनाओं में प्रयुक्त चार वाहन को भी जब्त किया गया है और कुछ लूटे हुए जेवरात और रुपये बरामद हुए हैं और कुछ सामान और रुपये लेकर अपराधकर्मी अपने मौलिक स्थान उड़ीसा के लिए चार दिन पहले फरार हुआ है, जिसके बारे में जानकारी प्राप्त हो गई है। शीघ्र ही उसके खिलाफ भी कार्रवाई होगी। यह एक संगठित गिरोह था जो खाना बदोश की ज़िंदगी जी रहा था और विभिन्न जगह अपना कैंप लगाकर रहता था और घटना करता था और फिर वह जगह बदल लेता था। तो पुलिस के लिए ये बड़ी सफलता है। लखीसराय पुलिस के द्वारा विगत दो माह में जो उड़िया ग्रुप के द्वारा ये तीन घटना कारित किया गया है, उसका सफल उद्भेदन किया है। इस टीम में शामिल सभी पुलिस पदाधिकारी को पुरस्कृत किया जाएगा।
कितने लोग गिरफ्तार हुए?